नमस्कार विद्यार्थे मित्रो शर्व मजामा हसो कुसड हसो हवे आपणे कीम नाम व्यक्तित्वम जे पाठ आपणे जोता हता अधार्मो पाठ छे किम नाम व्यक्तित्वम एटले के व्यक्तित्व ए खरे खर सू छे तो भरत्रुहरी नामना कवी ए जे निती सतक नामना जे स्वाश लोको एटले के सतक ये सतक कावय जे रचिव एमा थी एक स्लोक लेवा मा आवयो छे के मनुष्यनू जे व्यक्तित्व छे कई रिते निखरी सके तो कई-कई बाबतों मा तेने कई बाबतनों ख्याल राखवो जोईए तो तेनू व्यक्तित्व महान बनी सके पूरुस मा आने महापूरुस मा आटलू जन्तर छे बरबर जे ए बदू करे छे ते महापूरुस जे नथी करता ते बदा पूरुस आत्मा महात्मा फर्क खाली अटलोत छे बरबर तो ये शलोक वीशे आपड़े छिल्ले जोयोतु छता पण हुँ तमने फरिवार समझावी दवु जे तमारी सामेचे शलोके समझावी दवु विपदी दैर्यम अथ अब्युदये क्षमा इटले के आपत्ती मा दीरज दैर्य अने अब्युदय इटले प्रगती उन्नती मा क्षमा सदसी वाक पट्टूता सबसी इटले सबा सब्तमी विबक्ती छे सबामा वाक पट्टूता इटले वानी चातूरिय अने युदी विक्रम युद्धमा विक्रम पराक्रम युद्धमा पची आपड़ बेहाथ ब्यासी प्रसिद्धी मेडवी छे तो तमारे यहां रस रूची केडवी जुए बरबर यससी चा अभी रूची बरबर एटले के यस मेडवानी बाबतमा तमने रूची रस रूची जुए व्यसनम सुरूतव शुरूतो ऐटले सास्तडर तो सास्तर सीखवानी तमने व्यसन होवіч जुए जोब गणा बता व्यसन होजी छे खराब व्यसन होजी चेंटो सारी बाबतनी जो ब्यसन करवाम आवे तो आपड़ो बेडो पार्त ही जाएं तो शुरुतव सप्तमि विबग्ति के सास्त सिखवानी बाबत माँ तेनु व्यशन वाउँद जीये प्रकरूति सिद़ं एदम ही महात्म नाम तो जी महात्म नाम यटले केज़़े के जी महापूरूसों छे, यहामने केज़े के आउ स्वभावति सिद्ध होयेचे महापूरुषो ने आ स्वभावती सिद्ध होय छे प्रकृती इटले स्वभाव परवर तो जे आब दु करे छे ते महापूरुष छे महात्मा छे हवे आपड़े आगडवती हे के तेसु कैवा मागे छे नीचे जे समझायु छे तेने समझीए अस्मीन स्लोके कवीना महात्मनाम प्रकृती सिद्धम व्यक्तित्वम वर्नितम अस्ती हुँ संधी छुटी पाड़ीने तेनु अनुवाद करूचो के आश्लोकमा अस्मीन स्लोके आश्लोकमा कवीना एटले कवी ये महात्म नाम एटले महात्माओना प्रकृती सिद्धम एटले स्वभाव सिद्ध एवा व्यक्तित्मम वर्नितम अस्ति एटले व्यक्तित्म वर्नू वर्नान कर्युँछे स्वभावती सिद्ध एवा व्यक्तित्मनू वर्नान कर्युँछे તતચે થમ એલે તત પ્લસ પ્લસ ઇથમ બરોબર प्लस इत्थम बरबर तो केचे के तत च इत्थम इतले अन्च इतले अने तत इतले ते अने इत्थम इतले आ प्रमाने अवगंतम व्यम अवगत थाओ इतले समझू तो अवगंतम व्यम तत च इत्थम इतले तत प्लस च प्लस इत्थम संदी थाई चे अने केचे के ते आ प्रमाने समझू जोईये के जीवने प्रत्यकम जनेन जीवन मा केचे के दरेक मानवे दरेक मनुस्ये विपदह अब्युदयासिया च साक्सातकार करणिय भवती विशर्गन ओ थायो छे एटले करणियो एटले करणिया अनिय आ प्रत्याई जे लाग्यों छे ए विद्यार्थ क्रुदन छे अने विद्यार्थ एटले सलाह माटे भप्राए आम करू जिये तेम करू जिये पोतानी फरजनो भाव बता हुआ तो अपन विद्यार्थ भप्राए बरबर तो केचे के जीवने प्रत्येकम जनेन जीवनमा केचे दरेक मानवे विपद अब्युदयस्य एटले आपत्ती नो अने उन्नती नो साक्सातकार करणी या भवती एटले केचे के सामनो करवानो होई छे तमारा जीवनमा प्रगती पन होई तमारी अने क्यारेक आपत्ती पन होई तो अब अन्नेनो तमारे साक्सातकार एटले तमारे आनी बेट करवानी होई छे साक्सात करवो एटले रुबरु बेटो करवो एनो अर्थ चे सामनो करवानो होई छे तत्र विपदी दैर्यम दरनियम भवती तो केचे के सुकरूजी ये तो केचे के विपत्तीमा आपत्तीमा तमारे दैर्यम दरनियम एटले दैर्यदारण करवानू होय छे अब्युदाये च च अने अब्युदाये एटले उन्नतीमा अने उन्नतीमा क्षमा करणिया भवती उन्नतीमा तमारे क्षमा एटले के माफी आपवानी होय छे अत्वा क्षमा करवानी होय छे ते पची प्रगती जोईने आपड़े फूली जईए अने अभिमानी बनी जईए अने कोईने तमे माफी ना आपो तो तमारु गणू बधू अहित्थ ही सके। तो क्षमा भाव वो जोईए। इटले तमारी उन्नती होय, प्रगती होय, तो तमारे क्षमा रुपी सस्त्र होव जोईए। जोईये, तो क्षमानों उपयोक कर वो जूए यटले कि माप करवानी भावना होई, जोईये, आगर जुए शुकेवा मागेछे, करतवयम आचरता जनेन, बर बर करतवयम आचरता इटले करवायोग्य कार्यने, करतव्य मिले करवा योग्य कार्य आने आचरता ये आचरन करता जनेन बरवर मानवे कदाचित क्यारेक सदसी युद्धेवा स्थीती करणिया भवती वरवर, सदसी युद्धेवा, अभे तमें समझी सको छो, कि सदसी एटले सभामा, अने वा एटले के अथवा कांतो, वरवर, संयों जग छे, के अथवा कांतो, तो सदसी युद्धेवा, एले सभामा के युद्धमा, स्थिती करणिया भवती, एटले के छे के रहवानू होय बरबर शभामा के युद्ध मा रहवानु होय छे स्थीती करणी एटले ये प्रमार्नेनी स्थीती करवी एटले त्या रहवानु होय छे तत्र सदसी वाकपटूता आचर्णिया भवती तो सुकरू जुये तो सबामा वानी चातूर्य वाकपटूता दाखववानु evolve दाखववानु अने च युद्ध मा विक्रमा प्रदर्शानिय याः भवती युद्ध मा पराक्रम देखाडवानु होय छे मित्रो युद्ध मा तो बराबर रणांगन मा तमारे सस्त्रों साते खेलवू पड़े जीव सटो सटनी बाजी रंबी पड़े त्या ब्यासी रहे वाती हात पर हाथ दरीने ब्यासी रहे वाती मिल पड़े नई पराक्रम दाखवू पड़े बराबर मित्रों तो आपड़े आगडवात करी विपद्धी मां दैर्य, उन्नती मां समा, सदसी एटले सभामा, वाक पटूता एटले वानी चातूरिय, पने युद्ध मां पराक्रम एटले क्यों विक्रम देखा दाखवू जोईये आगडवदी एशु केवाम आगे छे, मनसा विचारयता जनेन यस स्रुती च इती गुण द्वयं वरणियं भवती बरबर, जो मनसा विचारयता, मन्ती विचारता, जनेन, मानवे, यस स्रुती च इती, यस अने स्रुती, स्रुती इटले ग्ण्यान, विद्ध्या, च इती गुण द्वयं वरणियं भवती ये 2 गुणोनी पसंद की करवी पड़े चे, एक यस अने बीजू छे श्रुती इत ले ग्ण्यान अत्वा विध्या, ये 2 नी क्ये छे के पसंद की करवी पड़े चे बराबर तो बीनी पसंद की करवी पड़े छे तत्र यससी अभीरूची करणिया सुरुतवच व्यसनम करणियम तो कई बाबत मा तमें सफ़र थसो तो कहवा मागे छे के तेमा यसनी बाबत मा तमारे प्रेम अभीरूची बरबर प्रेम केडवो पड़े अबीरुची किरवी पड़े चो स्रुतव व्यासनं वरनियं अने के चे सुरुती ना वीशय मा व्यासन एटले के आधत राखवानू होय छे व्यासन राखवानू होय चे ये आधत राखवानी होय चे एवी टेव पाडवानी होय छे कि तमें इस सास्त्रने समझो सास्त्रना गुड अर्थने जानो बरबर अने ए जानी ने तमें विद्वान बनी सको पड़ ए प्रमाने तमारे एवो व्यसन राकवू पड़े जें बीजा कोई व्यसन होय छे तो आपड़ू मन ए तरफ खेंचाय छे तो बनवानी बाबत मा अपन ए होऊ जोईए जेने बनवानी बाबत मा व्यसन थाई गयू तो यहम केवाए कि व्यक्ती ए बाबत मा आगण हसे कारण के आपड़ी रस रूची केड़वाए तोज आपड़े आगण वती सकीए आपड़ी इच्छा होय आपड़ू मन होय तोज आपड़े माणवे जैई सकीए गुजराती मा कहे वच्चे के मन होय तो माणवे जवाए एटले आपडे रस रूची ओवी जरूरी छे तो तमारे यस एटले प्रसिद्धी मेडवी छे तो तमारे अभी रूची एटले के प्रेम रस दाखावो जोई छे अने सास्त्र के विद्या बणवी छे तो तमारे एनू व्यासन ओवू जोई छे व्याशन एक टेव छे आदत छे बरबर पन सारी बाबत नी होवी जोईए तो आ बाबत आपड़े जोई अने हवे आपड़े जोईए कि छेलो पेरिग्राप शुक एवा मागे छे बरबर तो मित्रु छेला पेरिग्राप माँ आपड़े जोईए कि शुक एवा मागे छे आयाती एव बरवर संदी अपने चूटी पाड़ी नेनू अनुबाद करिये के तेशु कैवा मागे छे के प्रत्यकम जन्नस्य जीवन है दरेक मानवना जीवन मा यथा अवसरम बरवर यथा अवसरम इटले के प्रसंग उपो थाए अवसर इटले प्रसंग बरवर के उपर मुझबन कोई प्रसंग कोई अवसर तो उबो होई चे उबो थाए चे बरवर तो केचे के प्रत्यकम जन्नस्य जीवन ने यथा अवसरम उपर यउगत प्रसंग सटकम एतद आया थी के यथा आउसरम इटले जीवनमा प्रसंग उपो थाए त्यारे उपर कहेला उपर युगते इटले उपर कहेला प्रसंग सटकम एतद आयाती इटले के जएकर आचह प्रसंगो आवयत्छे, आचह बाब तो और जीवनमा आवयत्छे एशू 60 प्रसंगेशू अच्छ प्रसंगो आवे त्यारे मानवह एटले केचे के मनुष्य याद्रूश प्रयत्न माचर रती याद्रूश एटले जेवो प्रयत्न माचर रती याद्रूश एटले प्रयत्न करेचे मनुष्य केचे के जेवो प्रयत्न करेचे ताद्रूश तस्य व्यक्तित्वम आकारितम भवती याद्रूश एटले जेवो अने ताद्रूश एटले जेवो बरबर दरेकना जीवन मां केचे कि आ छो प्रसंगो आवे छे अने छो प्रसंगो आवे त्यारे मनुष्य केचे कि या द्रूस प्रयत्न माचरती जेवो प्रयत्न करे छे ता द्रूस तस्य व्यक्तित्वम आकारितम बवती तेवु केचे कि तेनु व्यक्तित्व उपसी आव विपत्ति आदीशु एटले विपत्ति प्लस आदीशु अवसरेशु धैर्यादी दारण रूपम व्यभारम आचरती बरबर के जे मनुसियाम केचे के खुब प्रयत्न करीने महता प्रयत्ने खुब प्रयत्न करीने विपत्ति आदीशु एटले केचे के आपत्ति वगेरे अ अवसर एसु इटले प्रसंगो मा धैर्य आधी धारण रूप व्यभारम आच रती इटले केछे के धैर्य वगेरे धारण करवानों व्यभार करेचे आज रती इटले करेचे तस्य व्यक्तित्व महत भवती तो केछे के त्यनू व्यक्तित्व महान बने चे मानव माती महा मान બાવતી તેનુ વય્ગ્તીત્વાં મહાં બને છે સની મહાં બાંતી મહાં ભાંતીons જેવમ આસમીન શલોકે आम कैचे के अस्मिन श्लोके आश्लोक मां मानवी यस्य व्यक्तित्वस्य रेखांकानम करोती आश्लोक मां कैचे के मानवी यस्य व्यक्तित्वस्य इले मानवी व्यक्तित्वनु रेखांकान रेखा चित्र करोती राजरसी भरत्रु हरी राजर सी राजरुसी राजाओ ना रुसी राजर्सी भर्त्रू हरी ही रेखांकनम करोती रेखांचित्र आलेखे छे रेखांकन करे छे कौन हूँ तो कैशे के मनुष्यना व्यक्तित वनू तो एवन अस्मीन स्लोके मानवी यस्य व्यक्तित्वस्य रेखांका नम करोती राजर सी बर्त्रुहरी तो राजर सी बर्त्रुहरी केचे के आम आ स्लोक मानवी व्यक्तित्वनू रेखांका नालेखे छे रेखांकी रेखा चित्रा आलेखे छे अने छेला वाक्यामा सु केवा मागे छे के वयम अपी आपने सु सीखे आमा थी तो केचे वयम अपी आपने पन केचे यथा अवसरम आपने पन केचे के अवसर अनुसार प्रसंग अनुसार करणियम व्यवहारम आचरंत है इतले केचे के अवसर अनुसार कार्य करवा व्यवहारम आचरंत इतले व्यवहारने आचरता महात्मान स्यामह महा पूरूसो बनिये आपने पन कैचे के अवसार अनुसार कार्य करीने कार्य करवा माटे यथा अवसारम करनीयम अवसार प्रमाणे कैचे के कार्य करवा महापुरुसो बनिये स्याम इतले बनिये इती दीक इतले दिशा तो आटलू दिशा सुचन कैचे के आप यू छे तो ए पर्याप्त छें, पूर्तु छें, इती दीक, इती इतले अंत, अने दीक इतले दीशा, तो आ एक दीशा तमने बतावी, मार्क दर्शन आपिऊ, तो केचे आटलू दीशा सुचन पर्याप्त छे, भरत्रू अरिये जे आपिऊ, ए आपने पर्सनालिटी डेवलपमेंट में तमने सर्वातमा बात करी, आम तो एक भागमा थुडुक लाम्बू करी, ये तो लेशन पती जाये वहतु, पण किदु तमने व्यवस्तिक थुडु समझाओ, एक एक सब्द समझाओ, संधी चूटी पाड़ी ने, एटले आपने आ लेशन ना बे भाग कर्या, बर्बर तो बीजा भागमा आपने ए स्लोक विशे समझावामा आवियू, कि अच्छा प्रसंगोतो दरेक ना जीवन मा आवे छे, पण तमे एने ए समय केवी रिते पोतानी जातने ढाड़ो छो, जातने कई रिते संभाडो छो, औने कई रिते ए मुश्केली ना समय माती बहार आव बरबर, तो केचे के तमे पूरुस माती महापूरुस औने आत्मा माती महात्मा बनी सको, छो, तो छेल्ले जे वादकर ये वाक्या आपड़े फर एकवार समझी लईए, कि वयम अपी यथा अवसरम करणियम व्यभारम आचरंतव, आपने पन केचे के अवसर प्रमाणे, अवसर प्रमाणे केचे के अवसर अनुसार, यथा अवसर हम अवसर अनुसार कार्य करवा, बरबर, कार्य करवा जूए, व्यभार नुँ आचरं और करवा जूए, अने महात्मा न स्यामा अवमा बनवू जूए, बर बर एटले के महापुरुषो बनियें स्याम एटले बनिये तो के चेके इती दीक है एटले के चेके आटलू जे दीशा सुचन छे ते पूर्तू छे परियाप्त छे तो राजर सी बरत्रु हरी जे हमने त्रण सतक को रच्या छे स्रुंगार सतक, वैराग्य सतक और निती सतक सतक मींज के हंड्रेड सो तो सो स्लोको नो एक करंत एक समुह हो आए एवा त्रण सतको माथी आही निती सतक माथी आ स्लोक लेवामो आवयो छे तो आप आठना करता क्रुतीसू छे तो तमे जोई सको के भरत्रु हरी एना करता छे अने निती सतक जे सो स्लोको नो संग्र छे यहमा ती आ स्लोक लेवामो आवयो छे बरबर मित्रो तो आपड़ा जीवन मा उतरवा जीवी बाबत छे अही आ बणया पची बुली जवानी बाबत न थी बरबर कार्ण के विद्यार्थी अवस्ताने आ लागू पड़े छे कार्ण के विद्यार्थी अवस्तामा जो विद्यार्थी खोटा व्यसनों दुर व्यसनों मा फसाई जाए तो एनू जीवन बरबात थाई जाए अने जो एने बणवानू व्यसन थाई जाए तो एनू जीवन सारा मार्गे चाही सके बरबर कारण के आपड़े बनी गणी ने मोटा बन सू बरबर आपड़े एक सारू करियर बन से सारी कारकीरदी आपड़ी गड़ा से तो आप आठ जे आठ्षना विद्यार्थी के साइंस ना विद्यार्थी जे पन जोता हुए तो आमने पोताना जीवन मा भणवानू मुल्य सुचे समझ हुजुई हालनो समाय छे क्या आपड़े गरे रही ने अभ्याज करिये छी साडामा जवु अत्यारे पॉसिबल थतू नथी बराबर सरकारनो आदेश नथी है ने आपड़े साडामा नथी जई सकता तो मित्रो घरे रही ने आपड़े स्वाध्याई करी सकिये स्वाध्याई पोतानी जात वड़े आपड़े सिखी सकिये हाँ वीडियो मुकवानू कारणे चे के तमें एक थी वधारवार वीडियो जोई सको अने समझी सको अने अना स्वाध्याई ने अना भासान तर ने समझी अने आखु लेशन तमारू तयार थई जाए बरबर ग्रामर ना टॉपिक होए तो आपने दोरन दस्मा बणी गया छिए ये वक्ते पण में विद्यार्थियों ने कहिए तो के जे वुँ ग्रामर जे व्याकरण चलावुछू तो तमे आ व्याकरण तैयार कर जो कारणके अग्यार बार मा ग्रामर होतू न थी पड़ अत्यार नू भणेलू तमने आवनार बवीश्यमा काम लाग से बरबर छता पण हूँ तमने समझावती वक्ते वच्चे वच्चे संधी विच्छेत करू छू एक एक सब्द समझावू छू बरबर तो मित्रो तमारू कार्य सारू चालतू होसे आ लेशन माथी तमे पण सीख जो तमारा व्यक्तीतवने पन तमे महान बनाव जो अन्य बनावा माट या छप प्रसंगो aw大家 तमारे पूतानी जातने केवी रिते संभड़वानी छे ये तमे सिख्या हासो तो आमां कोई मोटा व्यक्तीतव निर्माण ना कोई क्लास के वर्गो करवानी जरूर नती पड़ आपड़ी पासे बद्धुच छे मात्र आपड़े तेनों अमल करता नती तो तेनों इंप्लिमेट ये आपड़े करवो जोई ये बराबर मित्रो तो सर्व मित्रो घरे रहीने कार्य करजो आनों स्वाध्याय कार्य पूरुन करजो बरबर सर्व मित्रों ने मारा जै राजा राम